हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड का व्याकरण का पाठ बारह, विलोम शब्द। विलोम शब्द पहले परिभाषा दिया हुआ है, किसी शब्द का विपरीत अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। इसे हम यूँ भी कह सकते हैं कि एक दूसरे का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। विलोम शब्द यानी एक दूसरे का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्द। ये आपने सेकंड में भी पढ़ा था कि विलोम शब्द किसे कहते हैं और बहुत ही आसान है ये। उसके बाद देखिए यहाँ उदाहरण स्वरूप आपको कुछ दिया हुआ है। उदाहरण स्वरूप दिया हुआ है आपको कि चित्र के साथ दिया हुआ है कि सोने का जागना। यहाँ देखिए, सोना यहाँ जागना, हंसना यहाँ रोना, यानी एक दूसरे का उल्टा अर्थ दे रहे हैं सारे शब्द। कोई सो रहा है तो कोई जाग रहा है, कोई हंस रहा है तो कोई रो रहा है। ऐसे शब्दों को ही हम विलोम शब्द कहते हैं। कई विलोम शब्द दिए हुए हैं, चलिए देखते हैं इसको। एक तरफ शब्द दिया है, एक तरफ विलोम शब्द दिया है। जैसे प्रसन्न, अप्रसन्न, आज़ादी, गुलामी, काला, सफ़ेद, पक्का, कच्चा, खरीदना, बेचना, पक्ष, विपक्ष। पक्ष यानी समर्थन में, विपक्ष यानी जो हमारे समर्थन में न हो। गर्मी, सर्दी, मुश्किल, आसान, बदबू, खुशबू। बदबू यानी दुर्गंध, खुशबू यानी सुगंध। मीठा, कड़वा। मीठे, मीठा शब्द का विलोम कड़वा होता है। मूर्ख, विद्वान। मूर्ख यानी बेवकूफ़, विद्वान यानी जो ज्ञाता हो। एकता, अनेकता, कम, अधिक, हार, जीत, पढ़ना, लिखना, आना, जाना, अमीर, गरीब, छोटा, बड़ा, अपना, पराया, सुख, दुख, देशी, विदेशी, सच्चा, झूठा, प्रकाश, अंधकार, मित्र, शत्रु, स्वामी, सेवक, देश, विदेश, न्याय, अन्याय, जय, पराजय। जय यानी जीत, पराजय यानी हार, घृणा, प्रेम। घृणा, प्रेम, वीर, कायर। वीर यानी जो वीर व्यक्ति होते हैं, जिनमें साहस होता है उन्हें वीर कहते हैं, और जो जिनमें साहस नहीं होता यानी जो हमेशा डरते रहते हैं उसे हम कायर कहते हैं।
उसके बाद देखिए, भला बुरा, भला यानी अच्छा करने वाला, बुरा यानी जो बुरा करता है, भला बुरा। आरंभ अंत, हिंसा यानी मारना किसी को, लड़ाई करना, अहिंसा यानी किसी भी जीव की हत्या न करना। सुख दुख, हानि लाभ, हानि यानी नुकसान, लाभ यानी फायदा। खरा खोटा, सरल कठिन, आत्मा परमात्मा, आत्मा यानी खुद की आत्मा, परमात्मा यानी ईश्वर। घरेलू घर का, बाहरी यानी बाहर का। गीला सूखा, प्रवेश यानी अंदर आना, निकाला यानी बाहर जाने के लिए। छूत अछूत, छूत यानी जिसको छूने योग्य हो, अछूत यानी जो छूने योग्य न हो। कृपण दाता। श्वेत श्याम, श्वेत यानी सफ़ेद, श्याम यानी काला। देव यानी भगवान, दानव यानी राक्षस। समान असमान, प्रमुख सामान्य, प्रमुख यानी मेन, सामान्य यानी जन, जो जो कोई मेन व्यक्ति न हो, सामान्य व्यक्ति हो। किसी भी संस्था में कोई प्रमुख होता है तो कोई सामान्य व्यक्ति होता है, इसी ढंग से ये है। प्रशंसा निंदा, प्रशंसा यानी तारीफ करना, निंदा यानी बुराई करना। शुद्ध अशुद्ध, पूर्व पश्चिम, पूर्णता अपूर्णता, पूर्णता यानी पूर्ण होना, पूरा होना, अपूर्णता यानी अधूरा रहना। पुरस्कार दंड, पुष्ट अपुष्ट, लोक परलोक, आस्तिक यानी जो ईश्वर को मानता है, नास्तिक यानी जो ईश्वर को नहीं मानता है। आयात निर्यात, आयात यानी किसी दूसरे देश से कुछ चीज़ें अपने लिए मंगाना, अपने देश के लिए मंगाना, दूसरे देश से मंगाना, सामान मंगाना, उसे आयात कहते हैं। जब हम अपने देश से कुछ, अपने देश की कुछ वस्तुएँ दूसरे देश में भेजते हैं तो उसे निर्यात कहते हैं। पास फेल, उदय अस्त, उदय यानी निकलना, अस्त यानी डूबना। अमृत विष, अमृत यानी जो जीवन देता है, विष यानी जहर। सवाल जवाब, आदान प्रदान, आदान यानी किसी को देना, प्रदान करना नहीं, किसी आदान करना, प्रदान करना या देना लेना, इसे ही आदान प्रदान कहते हैं।
न्याय, अन्याय, कम, अधिक, ऊँचा, नीचा, गुण, अवगुण। गुण यानी अच्छाई, अवगुण यानी दोष। सजीव यानी जिसके यहाँ जान, जिसके अंदर जान हो, निर्जीव यानी जिसके अंदर जान ना हो, उपयोग यानी किसी भी चीज़ का सही उपयोग करना, दुरुपयोग यानी किसी भी चीज़ का गलत उपयोग करना। नगर, ग्राम, नगर यानी शहर, ग्राम यानी गाँव, उच्च यानी ऊँचा, उच्च का निम्न। बंधन, मुक्ति। बलवान यानी शक्तिशाली, बलहीन यानी जो शक्तिशाली नहीं होता, निर्बल। बाढ़, सूखा। भूत, भविष्य। मानव, दानव। रूपवान यानी सुंदर, कुरूप यानी बदसूरत। महात्मा यानी अच्छा व्यक्ति, दुरात्मा यानी जिसकी आत्मा में खराबी हो या बुरे कर्म करने वाला व्यक्ति। अच्छे कर्म करने वाला व्यक्ति महात्मा, जो बुरे कर्म करता है उसे हम दुरात्मा कहते हैं। रागी, विरागी, हर्ष, शोक, शगुन, निर्गुण, सबल, दुर्बल, संयोग, वियोग, सादर, निरादर। ये सारे विलोम शब्द है जिस जो आपको याद करना है। आगे देखिए, अभ्यास कार्य देखते हैं। प्रश्न संख्या एक, निम्न शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। जन्म, मरण या मृत्यु। प्रश्न, उत्तर, हार, जीत, लाभ, हानि, देशी, विदेशी, आना, जाना, पढ़ना, लिखना, प्रकाश, अंधकार। प्रश्न संख्या दो, निम्न शब्दों के सही विलोम शब्द के आगे शुद्ध का चिन्ह लगाइए। कुछ शब्द दिए हैं, उन शब्दों के सही विलोम शब्द के आगे शुद्ध का चिन्ह लगाना है। सुख, तो सही विलोम शब्द होगा इसका दुख, यहाँ टिक लगा देंगे। प्रकाश, सही विलोम होगा अंधकार। आयात, इसका सही विलोम होगा निर्यात। तो इस तरह से ये प्रश्न हल हो जाएगा। उसके बाद प्रश्न संख्या तीन, सही विलोम शब्द के सामने दी हुई जगह पे लिखिए। मान, इसमें से छाटना है अपमान, ऊँचा नीचा, अमीर गरीब, सरल कठिन, आशा निराशा। उसके बाद सही विलोम शब्द से मिलान करिए, मैचिंग है। सबसे इजी है धनी का निर्धन, शत्रु का मित्र, गुरु का शिष्य, पहला का आखिरी, अंदर का बाहर, अच्छाई का बुराई। इस तरह से मैचिंग हो जाएगा।
ये सारे प्रश्न हो जाएँगे। अब नोटबुक वर्क देखिए। प्रश्न सॉरी पार्ट बारह, विलोम शब्द, उसके बाद लिखेंगे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला क्वेश्चन है, विलोम शब्द किसे कहते हैं? तो एक दूसरे का उल्टा या विपरीत अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। यही इसका डेफिनेशन है। उसके बाद उसके बाद देखिए, कुछ दिए गए शब्दों के विलोम लिखिए। कुछ शब्द दिए हैं, उसके विलोम लिखना है। जैसा सॉरी जैसे अर्थ, अनर्थ, यश, अपयश, नख, सीख। नवीन, नख यानी पैर के नाखून और सीख यानी सर। नवीन, प्राचीन, अनुज यानी छोटा, अग्रज यानी बड़ा। अस्त, उदय, प्रेम, घृणा, राजा, रंग, उधार, नगद, आदि, अंत। इस तरह से ये तीन शब्द हैं जो आपकी बुक से कुछ लिए हैं, कुछ अलग से लिए हैं। तो इस तरह से नोटबुक में लिख लेंगे। तो हमने पुस्तक अभ्यास भी कर लिया है, अपना विलोम शब्द पाठ भी पढ़ लिया और नोटबुक कार्य भी देख लिया। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you student.